नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी नियूज में आपका स्वागत है खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर चिन्नाई पहुंची बिहार की चार सदस्ये जान्स टीम ने कहा ये अब जिविका दीदी करेंगी बिहार में पुलिस की वर्दी की सिलाई उपेंद्र कुश्वाहा ने जेडियू को लेकर की भविश्यवानी भोजपूर पुलिस ने एक हजार बीस बोतल सराब के साथ तीन तसकर को किया गिरफतार माईलाओं के आईपियर में दिल्ली और आर्सिवी के बीच मैच आज इसके साथ ही बरते हैं साम तक की बड़ी खबरों के और विस्तार से चन्नाई पहुंचे बिहार की चार सदस्ये जांस टीम ने कहा ये इसके साथ ही यहां पर काम करने वाले वे सभी मजदूर जो बिहार से आते हैं उन्हें आस्वस्त भी करेंगे और बताएंगे कि बिहार सरकार उनके कल्यान के लिए है इसके लावा हम उन सभी स्थानों का दोड़ा करेंगे जहां परस तरह की हिंसक घटनाएं घटित होती है आपकी जानकारी के लिए बता दे किस मामली को लेकर चिरनाई वरिष्ट बिहार के अधिकारियों के नर्त में टीम वहां गई है जो हर मामली की जाच कर उसकी रिपोर्ट मुख्यमंतर बिहारी मूल के लोगों के लिए तमिलनाडू राज़ेपाल ने की यह बड़ी अपील से घब्राने और और सुरक्षित महसूस ना करने को या गरत किया क्योंकि तमिलनाडू के लोग बहुत अच्छे और मिलनसार है और राज sorryकार उन्हें सुरक्षा प्रदान करने के लिए प्रतिबद है बताले के से पहले तमिलनाडू के CM के दोरा भी मुख्यमंत्रे नितीज कुमार को आश्वासन दिया गया था कि तमिलनाडू में बिहारी मजदूर बिलकुस रक्षित है और अगर उन्हें किसी प्रकार की कोई दिक्कत आती है तो वो हेल्फ लाइ नंबर पर कॉल कर हमें उसकी जानकारी दे सकते हैं बिहार के दो IPS अधिकारियों का हुआ तबादला ग्रिवेभाग के दोराधी सूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार के दो IPS अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है आपके जानकारी के लिए बता दे कि जिन दो अधिकारियों का तबादला किया गया है उनमें भारतिय प्रशासनिक सेवा के 2006 बैच के IPS अधिकारि अनुसूइया और भारतिय प्रशासनिक सेवा के 2009 बैच के IPS अधिकारी डिएजी जैकान के नाम शामिल है मालुम हो के IPS अधिकारी अनुसुया को बिहार, होमगार एवं अगनी समर सेवा में डिएजी के पद पर तैनात किया गया है तो वहीं जैकान को बेतिया का डिएजी बना दिया गया है अब जिवीका दीदी करेंगी बिहार में पुलिस की वर्दी की सिलाई इन दिनों बिहार में जिवीका दीदीयों को हर तरह के कामों को सौपा जा रहा है वहीं अब जिवीका दीदी बिहार में पुलिस की वर्दी की भी सिलाई करेंगी बतादी की बीते दिन DGP RS भर्ती के दोरा राजगीर इस्थित बिहार पुलिस अकादमी में जिविका दीदियों के दोरा संचालित पुलिस वर्दी सिलाई एवं सामगरी विक्री केंद्र का उद्गाटन किया गया इस दोरान DGP ने जिविका दीदियों को सिलाई के दोरान बरती जाने वाली गरबड़ियों की भी जानकारी दी और यहां अश्वासन भी दिया कि उन्हें विशेश प्रसिछन दिया जाएगा बतादी के आने वाले समय में इस तरह की सिलाई केंद्रु किश्रवात राजी के आने जिलों में भी की जाएगे जोरान कारीक्रम में जिविका के जिला कारीक्रम प्रबंदक संजय कुमार पासवान भी मौजूद रहे NMCH के लापता डॉक्टर संजय कुमार का मिला CCTV फुटेज कुछ दिनों पहले NMCH के एक्जामिनेशन कंट्रोलर और फार्माकोलोजी विभाग के विभादक्ष डॉक्टर संजय कुमार लापता हो गयते वहीं अब उनसे जुरा एक CCTV फुटेज सामने आया है बता दे कि यह CCTV फुटेज कैमरा कंस्ट्रोक्शन कंपनी के दोरा लगाया गया था जो ठीक महात्मा गांधी सेतु के समानांतर एक नए पुल का निर्मान कारेक कर रही ऐसे में असपस्ट हो गया है कि वह मुझह पर पुर्पूर की ओर नहीं गय थे बिहार में डॉक्टरों और कारोबारियों के ठीकानों पर तीन दिन चला आयकर सर्वे इन दिनों आएकर विभाग की टीम टैक्स शोड़ी को लेकर काफी सजग है बतादी की ताजा मामला बिहार के पुर्णिया और सिवान का है जहां आएकर विभाग की टीम के दौरा डॉक्टर और तीन अन्य वेवसाई के 17 से अधिक ठिकानों पर छापे मारी की गई बतादी क चापे मारी करोरों की टैक्स गरबरी के सामने आने पर की गई है जो कि तीन दिन तक चार रिवसादी की पुर्णिया के जाने माने हड़ी रोग विशिशक गया डॉक्टर सफीक आलम के लाइन बाजार सिथ क्लेनिक और उनके हॉस्पिटल समीत अन्य ठिकानों पर जाच की इस दोरार उनके किलाव 4 करोर की टैक्स चुरानी का मामला सामने आया है इसके लावा जांच में यह भी सामने आया है कि डॉक्टर ने जमीन में बड़े अस्तर पर निवेश कर रखा है जिनमें कहीं तरह की गरबढ़ियां मिली हैं होली में بिहार आना हुआ दुश्वार होली में बस अब कुछी दिन बाकी रहे गये हैं एसे में लोगों को अपना घर आना दुश्वार हो रहा है बता दे कि होली को देखते वे एक तरफ जहां ट्रेनों में टिकट की मारा-मारी चल रही है तो वहीं दूसरी ओर फ्लाइट का किराया आसमान चुरा है बतादे कि ट्रेनों की हालत ऐसी है कि अगर किसी तरह कोई व्यक्ती ट्रेन में सफर कर भी रहा है तो उसे काफी दिक्कतों का सामना करना पर रहा है वहीं बुजर्गों महिलाओं और बच्चों के लिए उमस भड़े महाल में सफर करना फजीहत फड़ा होडा है मालूम हो कि ट्रेनों में जनरल लिब्बे से लेकर स्लिपर और थ्री एसी बोगी में वेटिंग टिक्टो की लंबी भीर लगी है वहीं अगर इन सभी के बीच बश्यों की बात करें तो होली को देखते वे बसे भी फुल चल रही है और वे यात्रियों से मनमाना किराया वसूल रहे हैं पटना के नए SSP ने अधिकारियों को दिये सक्तनरदेश पीते दिन पटना के नए SSP के रूप में 2010 बैच के IPS अधिकारी राजीव मिश्रा ने अपना पदभार ग्रहन किया बता देए कि उन्होंने अपना पदभार ग्रहन करते ही होली और आम लोगों से जुरी समस्याओं का निस्तारण करने के लिए सभी सीटी, स्पी, ग्रामीन, स्पी और ट्राफिक, स्पी के साथ एक बैठक की और उसमें अपराद पर अंकुस्त लगाने को प्रात्मिकता दिया गया बतादी की बैठक में उन्होंने लोगों से अपील की है कि वे होली सोहार्द तरीके से बनाए इसके साथ उन्होंने थानों और अधिकारियों को सक्त नर्देश देते वे कहा है कि वे आम लोगों की समस्याओं को नजर अंदाज नहीं करेंगे और लोग उनसे निर्भिक होकर सूचना दे सके इसलिए उन्हें सूचना देने वालों नामों को गुपतिस रखना होगा इसके साथ उन्होंने यह भी कहा है कि समाजिक सौहार्द विगारने और हुर्दंग मचाने वालों पर पुलिस की पैनी नजर रहेगी और ऐसे लोगों पर सक्त कारवाई किया जाएगा वहीं ट्राफिक स्पी को नर्देश दिया गया है कि सरकों पर बेतर्तीब धंग से बाइक चलाने वालों पर नजर रखी जाए ऐसे लोगों से जुर्माना वसूलन के साथ उनकी बाइक को भी जब्त किया जाए भोजपूरी पुलिस ने एक हजार बीस बोतल सराब के साथ तीन तसकर को किया गिरफतार बता दे कि ताजा मामला जगदीशपूर थाना अंतरगत बवनियाओं टोल प्लाजा के समीप का है जहां भोजपूर पुलिस के दोरा भोजपूर पुलिस अधिक चप प्रमोत कुमार के नरदेश पर जगदीशपूर डियासपी राजीव चंदर सिंग के नरततों में एक गठन कर भारी मातरा में सराब की बढ़ामदगी की गई है बता दे कि भोजपूर पुलिस के दोरा यह कारवाई सूचना मिलने के बाद टोल प्लाजा के पास घेराबंदी कर वहां चेकिंग के दोरान की गई थी मालूमों के चेकिंग के दोरान पुलिस को एक ट्रुक से 782 दसमलो एक साथ पांच लीटर अवैद विदेशी सराब बढामत किया गया और साथ ही तीन तसकरों की गिरफतारी भी की गई है बता दी की गिरफतार किये गए तसकरों की पहचान हीमाचर प्रदेश के सिरमौर जिला अंतरगत सिरमौर थाना चेतर के नोईटा धार गाउं निवासी कमल राज के पुतर अविशेक समराड जला थाना कुमार सेन थाना चेतर के नराजा गाउं निवासी बहादुर के पुतर संचीब भगत और मधुबनी जले मधिपूरा थाना चेतर के सिकरिया गाउं निवासी मनीक चौपाल के पुतर चंदर सेखर चौपाल के र संक्या में जद्दियू को छोड़ हमारी पार्टी से जूर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जो बात मैं जेडियू छोने से पहले बोला करता था वही बाते अब अन्य नेता भी बोल रहे हैं इससे यहां सावित होता है कि मैंने जो भी बोला था उस बातों में सच्चाई थी लेकिन मेरी बातों को नितीज कुमार मानने को तयार नहीं थी उन्होंने कह कि अब शायद ही कोई निता जेडियू में अपने मन से है सभी लोग इधर उधर बात कर रहे हैं और आने वाले समय में धीरे धीरे सभी निता जदियू से अलग हो जाएंगा नों ने कहा कि अब तक लगभग जेडियू में अपना अस्तित्व खत्म कर चुका है पुर्व कॉंग्रिस से निता ने भाजपा से लड़ने के लिए बनाई रननिती तो हस्ता 24 लोग सभा चुनाओं से पहले पुर्व केंद्रिय मंत्री और राजित सभा सांसत कपील सिब्बल के द्वारा गैर भाजपाई मोख्य मंत्रियों एबं मिताओं से सहयोग मांगते व पहल में वकील अग्रणी भूमी का निभाएंगे इसके साथ इन्होंने यह वी जानकारी दिये कि आने वाले 11 मार्ज को जंतर मंतर पर इस पहल के संब्ध में एक बैठक भी की जाएगी समरार चौधरी का नितीज तेरश्वी पर निशाना वितेदिन बिहार विधान परिसद में निता प्रतिपक्ष विजेपी निता समरार चौधरी बिहार के आड़ा में चक्रवर्ती समरार चंद्रगुप्त मौरे का सौरे उत्सव मनाने पहुंचे इस दोरार उन्होंने को दबानी की भी कोशिश करते हैं मुख्य मंतरी नितीज कुमार पर तंच कस्तेवे समरार चौधरी ने कहा कि यह कैसा इंजीनियर मुख्य मंतरी है जो 17 साल से बिहार का मुख्य मंतरी होने के बावजूद भी यहां की सूरत को अब तक बदल नहीं सका है उन्होंने कहा कि इंजीनियर मुख्य मंतरी को सब्ता से उतार देना चाहिए एक तरफ जहां तमिलनाडू में विहारी उपर हमला किया जा रहा है तो वहीं दूसरी और विहार के उप मुख्य मंतरी तेश्वी यादब पहुचकर वहां के मुख्य मंतरी के साथ जंदन का केक खाड़े हैं महिलाओं के IPL में दिल्ली और RCB के बीच मैच आज महिला प्रीमियर लिग का पहला सीजन बीते दिन यानी की चार मार्च से सुरू हो चुका है बता दे कि जहां पहले मैच पे मुंबाई इंडियन्स ने गुजरात लायन्स को 143 रनों से करारी सिकस दी और उपनिंग मैच अपने नाम किया तो वहीं आज यानी की 5 मार्च को लीग का दूसरा मैच भारती महिला क्रिकेट टीम की कप्तान स्वृति मंधाना की कप्तानी वाली टीम रोयल चैलेंजर बैंगलोर और मिक लैनी की कप्तानी वाली टीम दिल्ली कैपिटर्स के बीच खेला जा रहा है आप और 32.62 रूपए प्रति लिटर मिल रहा हैं वर्चेप पर्पूर में पेट्रोल 107.91 रूपए और डीजल 24.64 फ्रतिली लुपए पुर्णिया में पेट्रोल कीमत 108.72 रूपए और डीजल 95.49 रुपए प्रतिली लिटर है फागलपूर में पेट्रोली कीमत 117.70 रूपए प्रती लीटर और 2096.04 उपए प्रती लीटर की दर से मिल रहा है। लिख कर जरूर बताएं आज के देखना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते नहीं बिहारी नियूस और साथ ही अगर आप यूटूब से देखने हैं चैनल को सबस्क्राइब करें